सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की। दोस्तों, मैं ब्रूनो फिर से एक नए वीडियो के साथ। हम लोग के मसीही जीवन में वचन बताती है कि प्रभु को ग्रहण करने के बाद हमारा जीवन बढ़ते जाना है, हमें एक जगह में नहीं रुकना है, हमें मसीहत में बढ़ना है। जब हम कलस्सियों के पत्री उसका दो अध्याय उसका छः और सात वचन पढ़ते हैं, यहाँ पर कहता है, सो जैसे तुमने मसीही यीशु को प्रभु करके ग्रहण कर लिया है वैसे ही उसी में चलते रहो और उसी में जड़ पकड़ते और बढ़ते जाओ, और जैसे तुम सिखाए गए वैसे ही विश्वास में दृढ़ होते जाओ और अत्यंत धन्यवाद करते रहो। मेरे दोस्तों, इस वचन में पौलुस क्लियरली कोलोसियों के जो मंडली था, चर्च था, कलीसिया था, उन लोगों को बता रहा है कि आप लोग प्रभु को ग्रहण किया है, ठीक है, पर अभी आप लोगों को बढ़ना है विश्वास में और भी दृढ़ रहना है और भी विश्वास में बढ़ना है। लेकिन जब हम अपने मसीही जीवन को देखते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं कि जहां वो लोग यीशु को ग्रहण करते हैं उसके बाद में वो लोग यीशु में बढ़ना छोड़ देते हैं, और बहुत सारे लोग अभी भी जो यीशु को ग्रहण करने के समय में उन लोगों को जो शिक्षा मिला था वही शिक्षा लेकर वो लोग पूरा जीवन अपना बिता देते हैं। दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे कि मसीहत में बढ़ने के लिए ऐसा कौन सारा समस्या हमारे जीवन में आता है जिसके द्वारा आज हम लोग मसीह में नहीं बढ़ पा रहे हैं। मैं आज पांच ऐसे समस्या के बारे में बताऊंगा जिसके द्वारा हम जानेंगे क्यों आज हम मसीह में नहीं बढ़ पा रहे हैं। सभी को Assamese Christian Community चैनल में स्वागत है। अगर आप लोग हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक में होने से फॉलो कर लीजिए। हम लोग आज मसीही में नहीं बढ़ पा रहे, इसका सबसे बड़ा कारण हम लोग खुद है। हाँ मेरे प्रियो, आप लोगों ने सही सुना है। हम लोग अगर आज मसीह में नहीं बढ़ पा रहे, हमारे स्पिरिचुअल लाइफ में नहीं बढ़ पा रहे, तो उसका सबसे बड़ा कारण हम खुद है। बहुत समय ऐसा होता है कि हम लोग लेजी हो जाते हैं, जहां हमें समय मिलता है Bible पढ़ने के लिए, चर्च जाने के लिए और प्रार्थना करने के लिए, उन समय में हम लोग लेजी हो जाते हैं। वे सब काम छोड़कर हम लोग दूसरे कामों में व्यस्त हो जाते हैं और हम लोग लेजी बनकर उन सारे कामों को नेगलेक्ट करते करते एक समय ऐसा आ जाता है कि हम लोग ये सब चीज़ देख देखने से ही और सुनने से ही बोरिंग सा लगता है। तो मेरे प्रियो, हम लोगों को डिसिप्लिन होना चाहिए। हम लोग अनडिसिप्लिन हैं, हम लोग को स्पिरिचुअल लाइफ को हम लोग खुद नहीं खिला रहे हैं, हम लोग भोजन नहीं दे रहे हैं, हमारे आत्मिक जीवन को खुद नहीं दे रहे हैं, इसीलिए हम लोग भूखे हैं और एक जगह से दूसरे जगह बढ़ नहीं पा रहे हैं। जब हम इब्रानियों के पुस्तक उसका पाँच का बारह पढ़ते हैं, वहाँ पर ऐसा लिखता है, समय के विचारों से तो तुम्हें गुरु हो जाना चाहिए था, तभी क्या यह आवश्यक है कि कोई तुम्हें परमेश्वर के वचन की आदि शिक्षा से फिर से सिखाए और ऐसे हो गए हो कि तुम्हें अन्न के बदले अब तक दूध ही चाहिए। यहाँ पर ये वचन में कहा जा रहा है कि ये जो समय है, अगर हम लोग यीशु मसीह को ग्रहण किए हैं, परमेश्वर को जाने हैं, मसीहत को जाने हैं, तो हमें बढ़ना चाहिए। और जब हम लोग दो साल हो गया, तीन साल हो गया और हमारे जीवन में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, परंतु परमेश्वर का जो शिक्षा है उसे हम लोग नहीं पा रहे और उसमें नहीं बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर ये वचन में कहता है अगर चार पाँच साल हो गया है तो हमें उसमें परमेश्वर के शिक्षा में भी बढ़ना है, मसीहत को और भी गहराई से जानना है, क्योंकि हम लोग जब मसीहत में बढ़ेंगे, यीशु मसीह को फिर से गहराई से जानेंगे, तो उतना ही हमारा जो रिलेशनशिप है यीशु मसीह के साथ वो बढ़ते जाएगा। अगर हम लोग जो अन्न खाने के समय में अगर हम लोग दूध ही पी रहे हैं तो ये एक समझा जाएगा कि हम लोग मसीहत में नहीं बढ़ रहे हैं। इसका मतलब यही है कि हमें जब सिखाना चाहिए था दूसरों को वचन से, हम लोग नहीं सीख पा रहे। अभी भी हम लोग उसी स्टेज पे है जहां से शुरू किए थे। तो ये सबसे बड़ा कारण है कि हम लोग अपने आप को एक्टिव नहीं कर रहे हैं, डिलीजेंट नहीं कर रहे हैं, परिश्रमी नहीं कर रहे हैं, जहां पर हम लोग अपने आप को स्पिरिचुअली फेड कर सके, जहां पर आत्मिक रूप से हम हम अपने आप को भोजन दे सके। ये सबसे बड़ा कारण है हम लोग बहुत ही लेजी हो चुके हैं आज। हमें परिश्रमी होना बहुत ही ज़रूरी है। दूसरा जो कारण है हम लोग मसीहत में क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं, वो है कि हम लोग को जो भोजन मिलना था हमारे आत्मिक रूप में बढ़ने के लिए, आत्मिकता में बढ़ने के लिए, वो भोजन हमें आज नहीं मिल रहा है। ऐसा बहुत सारे कलीसिया आए हैं जहाँ पर लोग आज जो लोग सुनना चाहते हैं उसी को सुनाते हैं। They are not preaching what they what the Bible says. They only want to preach ear itching preaching. इसका मतलब जो सुनना चाहते हैं लोग, जिस जो सुनने से लोग आ, अपने आप को खुशी महसूस आता है, उसी तरह का प्रीचिंग आज लोग हम आजकल हम लोग चर्च में देखने को मिल रहा है। लोग भी उसी को प्रॉस्पेरिटी Gospel वगैरह हो गया, वही लोग सुनते हैं ज़्यादा और उसी को लोग प्रचार भी करते हैं। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि हम लोग आत्मिकता में नहीं बढ़ पा रहे हैं। बाइबल हमें जो सिखाती है वो हमें सीखना है। Warning messages should be preached. तो ऐसा बहुत सारे समय में समय है जहाँ पर हमारे कलीसिया, कुछ मैं सभी कलीसिया के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, मैं किसी कलीसिया को पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो मॉडर्न चर्चेस है, बहुत सारे चर्चेस है जहाँ पर जो सिखाना चाहिए वो नहीं सिखा पा रहे हैं। जो अगुवागण है, मिशनरीगण है, in many a time we are fail to teach our generation. हम लोग का जो जनरेशन है उन लोगों को हम लोग हम लोग नहीं सिखा पा रहे हैं जो परमेश्वर का वचन से सीखना चाहिए था, जो सिखाना चाहिए था। हम लोग जो हमारा जनरेशन है उन लोगों को अच्छी रीति से परमेश्वर के वचन को सिखा नहीं पा रहे, आत्मिक भोजन को अच्छी रीति से उन लोगों को दे नहीं पा रहे हैं, जहाँ की वो लोग एक स्टेज मिले, वहाँ जहाँ की वो लोग को एक एनवायरनमेंट मिले जहाँ वो लोग अपने आप को आत्मिकता में बढ़ने के लिए और भी इच्छुक हो। एक एनवायरनमेंट नहीं दे पा रहे जहाँ की वो लोग मसीहत में बढ़ने पाए। तो ये एक पॉइंट है, हमें एक एनवायरनमेंट देखना है कहाँ हम मसीहत में बढ़ पाएंगे। ऐसा कौन सारा कौन सा चीज़ है जहाँ पर मुझे मसीहत में और भी सीखने को मिलेगा। ये सारा चीज़ हम लोगों को आज देखना है अगर हम लोग मसीहत में बढ़ना चाहते हैं। तीसरा जो कारण है वो है हमारे जीवन में ऐसे बहुत सारे इंसानों का कमी है जो हमें अच्छे कार्य में इनकरेज करता हो, जो हम लोग अगर कुछ मिस्टेक कर रहे हैं तो हमें सिखाने में इच्छुक हो। ऐसे इंसानों का कमी है हमारे जीवन में, इसीलिए हम लोग आत्मिक रूप से नहीं बढ़ पा रहे हैं, मसीहत में नहीं बढ़ पा रहे हैं। हमें ऐसा एक दोस्त का ज़रूरत है जो हमें सिखा पाए, इनकरेज कर पाए। अगर हम लोग कुछ रॉन्ग कर रहे हैं तो बोलने पाए कि हाँ आपने इसको इस तरह से किया है, ये ऐसा होना चाहिए था। तो हमें ऐसा एक दोस्त बनाना है, क्योंकि वचन उसका 27 का 17 में इस तरह से कहता है, जैसे लोहा लोहे को चमकाता है वैसे ही मनुष्य का मुख अपने मित्र की संगति से चमकदार हो जाता है। तो अगर हमारे जीवन में एक अच्छा दोस्त है जो हमें करेक्शन करता है, जो हमें सिखाता है, हर समय हमारे साथ रहता है, आत्मिकता में बढ़ने के लिए, मसीहत में बढ़ने के लिए इनकरेज देता है, शायद वो हमारे परिवार से भी हो सकता है, हमारे दोस्त दोस्त हो सकता है, हमारे स्कूल से हो सकता है, हमारे कॉलेज से हो सकता है, हमारे कलीसिया से हो सकता है, कोई भी हो सकता है। अगर वो हमारे जीवन में है तो हम लोग आत्मिक रूप से मसीहत में बढ़ सकते हैं, जो हमें हमेशा हमारे साथ देगा हमारे अच्छाई और हमारे बुराई में, और हमें मसीहत में बढ़ने के लिए सहायता करेगा। ऐसा है तो हम लोग मसीहत में डेफिनेटली बढ़ पाएंगे। चौथा जो कारण है क्यों हम लोग मसीहत में नहीं बढ़ पा रहे हैं वो है हम लोग बहुत सा समय हमारे जो मसीह भाई बहन हैं वे लोग ये दुनिया के रंग रलिया में डूब गए हैं और डूब चुके हैं और जो प्रोसेस में हैं। तो ऐसा अगर है तो हम लोग मसीहत में नहीं बढ़ पाएंगे। अगर हम लोग दुनिया के चीज़ों में डूबे हुए हैं, दुनिया के जो चीज़ है उन सभी में अगर हम लोग मन लगा रहे हैं तो आत्मिक बातों में हम लोग कभी भी मन नहीं लगा पाएंगे। हमें ये सबसे सेपरेट होना है, हम लोगों को अपार्ट होना है, क्योंकि मसीहत का जीवन एक अलग ही रूप का जीवन है। हम लोग संसार के साथ नहीं चल सकते। हम लोग अगर संसार के साथ चल रहे हैं तो हम लोग मसीहत में नहीं बढ़ पाएंगे। तो जो संसारिक चीज़ है उन सभी से हमें दूर रहना है। मसीहत का जीवन एक होली लाइफ है।
एक पवित्रता का जीवन है। अगर हम लोग पवित्रता का जीवन में जी रहे हैं तो हम लोग मसीह को प्रसन्न कर सकते हैं। अगर हम लोग मसीह को प्रसन्न कर रहे हैं तो हम लोग मसीह में बढ़ सकते हैं, आत्मिक रूप से हम लोग बढ़ सकते हैं। और रोमियो का पुस्तक उसका बारह का दो अगर हम लोग पढ़ेंगे, वहाँ पे हमें पता चलता है कि मसीहत का जो जीवन है वह संसारिक रूप से बहुत डिफरेंट है, वो अलग है। मसीहत का जीवन एक अलग ही जीवन है, संसार की तरह नहीं। अगर हम लोग संसार की तरह जीते हैं तो हम लोग मसीहत में नहीं हैं, ऐसा याकूब के पत्री चार का चार में हम लोगों को सिखाता है। तो मेरे दोस्तों, अगर हम लोग मसीहत में बढ़ना चाहते हैं तो संसारिक चीज़ों से हमें सेट अपार्ट होना है। जो संसार के लोग करते हैं, सोशल मीडिया में हो गया कि हमारे डेली लाइफ में हो गया, जो लोग संसार के लोग करते हैं, अगर हम लोग वही करना चाहते हैं तो हम लोग मसीहत में नहीं बढ़ सकते हैं। आत्मिक रूप से बढ़ने के लिए हमें पवित्रता का जीवन जीना है और ये सारे चीज़ों से हमें दूर होना है, तब हम मसीहत में और भी आगे बढ़ सकते हैं। जो Bible में, Bible पढ़ने में हमें ध्यान लगाना है, प्रार्थना करने में ध्यान लगाना है, तो हम लोग डेफिनेटली हम लोग पवित्रता का जीवन जी सकते हैं। पांचवा और आखिरी जो कारण मैं बताना चाहता हूँ आप लोगों को क्यों हम लोग मसीहत में नहीं बढ़ पा रहे हैं, वो है कि हम लोगों का जीवन में एक सच्चा उद्देश्य नहीं है कि मसीहत में हमें बढ़ना है। अगर हम लोग मसीहत में बढ़ना चाहते हैं तो हमें एक उद्देश्य रखना है, एक पर्पोस रखना है कि हम लोग Bible को पढ़ना है इतना दिनों में इतना चैप्टर। हमें पर्पोस रखना है कि दो साल के अंदर में और एक साल के अंदर में मैं Bible को ख़त्म करूँगा, इतने सालों में मुझे ये सीखना है, इतने सालों में मुझे ये सब सिखाने के लिए मुझे अपने आप को तैयार करना है। मसीहत में बढ़ने के लिए मुझे क्या-क्या करना चाहिए, पर्पोस होना चाहिए, एक उद्देश्य होना चाहिए। अगर वे सब उद्देश्य रखकर हम लोग नहीं बढ़ पा रहे हैं तो हम लोग एमलेसली कहीं भी जाके हमारा जीवन ख़त्म हो जाएगा और हम लोग जहाँ पर शुरू किए थे वहीं पर ख़त्म हो जाएगा हमारा जीवन। हम लोग मसीहत में कभी नहीं बढ़ सकते। जैसे एक पूल में अगर पानी इधर उधर नहीं होने से जैसे गंध आने शुरू हो जाता है और वहाँ बहुत सारे कीड़ा वगैरह लग जाता है, वैसे ही हमारे जीवन में अगर हम लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो हमारे जीवन से भी एक बुरा गंध आने लगेगा। तो हमें म-, मसीहत में बढ़ना है ताकि एक अच्छा पवित्र आत्मा का फल हमारे जीवन से निकलने पाए और लोग हमें मसीही में आगे बढ़ते हुए देखने पाए। मैं आशा करता हूँ इस वचन के द्वारा आप सभी लोग आशीषित हुए हैं। प्रभु आप सभी को आशीष करे।